नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है सात अक्टूबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। चीट फंड से होने वाली ठगी के लिए बिहार सरकार ने बनाया विशेष पोर्टल। सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले को लेकर JS गंगवार का बयान। बिहार में त्योहारों में होगी निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली आपूर्ति। कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने के लिए आवेदन करने की ये है अंतिम तिथि। तिलक वर्मा ने अर्धशतक लगाकर इस वजह से उठाई अपनी जर्सी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। GRSE में apprentice के 246 पदों पर भर्ती। Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited यानी कि GRSE के द्वारा apprentice के 246 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह GRSE की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash G R S C dot in slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख उनतीस अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को शिल्पकार प्रशिक्षण योजना के लिए अखिल भारतीय व्यापार परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और संबंधित फीडर ट्रेड में भारत सरकार के राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद द्वारा जारी राष्ट्रीय व्यापार प्रमाण पत्र होना चाहिए। वहीं तकनीशियन apprentice के लिए राज्य परिषद या राज्य सरकार द्वारा स्थापित तकनीकी शिक्षा बोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा संबंधित विषय क्षेत्रों में इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अधिसूचना को देख सकते हैं। सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले को लेकर JS गंगवार का बयान। एक अक्टूबर को आयोजित हुई Bihar Police सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले में ईओयू के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है और अब तक इस मामले में कई लोगों की गिरफ्तारी भी की जा चुकी है। वहीं अब इस पर Bihar Police के एडीजी मुख्यालय JS गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब तक इस मामले को लेकर ईओयू की ओर से कार्रवाई करते हुए कुल चौहत्तर प्राथमिक दर्ज किए गए हैं और अब तक 150 लोगों की गिरफ्तारी भी की जा चुकी है। उन्होंने कहा कि इस paper leak मामले में किसी भी स्तर के लोग शामिल होंगे, किसी को छोड़ा नहीं जाएगा। ईओयू की टीम की जांच लगातार जारी है। उन्होंने बताया कि जिन लोगों की गिरफ्तारी की गई है उनमें से कई अहम जानकारियां सामने आई है, जिसमें परीक्षा में सेंट्रो और माफिया का लिंक ईओयू की ओर से खंगाला जा रहा है। जल्द ही इस मामले में संलिप्त सभी लोग गिरफ्त में होंगे। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे बलिराम भगत के बारे में। बलिराम भगत का जन्म आज ही के दिन 1922 में हुआ था। यह एक भारतीय राजनीतिज्ञ और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य थे। उन्होंने उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सतहत्तर और उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस तक आरा का प्रतिनिधित्व करते हुए लोकसभा में संसद सदस्य के रूप में कार्य किया है। बलिराम भगत ने लोकसभा के छठवें अध्यक्ष और भारत के तेरहवें विदेश मंत्री के रूप में भी कार्य किया है। वह उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए और भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया। उन्नीस सौ तिरसठ और उन्नीस सौ सड़सठ के बीच भगत ने योजना और वित्त राज्य मंत्री के रूप में कार्य किया। वह उन्नीस सौ सड़सठ में थोड़े समय के लिए रक्षा मंत्रालय में मंत्री रहे और उसी वर्ष विदेश राज्य मंत्री बने। उन्नीस सौ उनहत्तर में भगत कैबिनेट के सदस्य बने जब उन्हें विदेश व्यापार और आपूर्ति मंत्री नियुक्त किया गया। बाद में वह आठ महीने की अवधि के लिए इस्पात और भारी इंजीनियरिंग मंत्री रहे। प्रधानमंत्री के रूप में इंदिरा गांधी के पहले शासनकाल के अशांत अंतिम वर्ष के दौरान भगत ने उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक लोकसभा अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। उन्होंने उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियासी तक इंदिरा के बेटे राजीव गांधी के अधीन भारत के विदेश मंत्री के रूप में कार्य किया। वह उन्नीस सौ तिरानवे के दौरान कुछ समय के लिए हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल और उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक राजस्थान के राज्यपाल रहे। social media पर हथियार लहराने वालों को Bihar Police ने दी ये सलाह। वैसे लोग जो social media पर रील्स बनाने के लिए नकली हथियार लहराते हैं, उनको Bihar Police के द्वारा सलाह दी गई है। बता दें कि Bihar Police के एडीजी JS Gangwar के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सभी नकली हथियार लहराने वाले लोगों को सलाह देते हुए कहा गया है कि जो लोग नकली हथियार दिखाकर फेमस होना चाहते हैं, उनसे Bihar Police की ओर से अपील की जाती है कि वे नकली हथियार के बजाय असली हथियार लहराएं। उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों को निशानेबाजी प्रतियोगिता में जाना चाहिए। अभी एशियन गेम्स प्रतियोगिता भी चल रहा, जिसमें भारत के कई निशानेबाज के द्वारा भारत के लिए मेडल जीतने का काम किया गया है। ऐसे में बिहार के युवाओं को भी असली हथियार चलाकर देश के लिए मेडल लाने का काम करना चाहिए। ऐसे युवा अपनी ऊर्जा सही दिशा में लगाएं। ये पुलिस में आए तो उन्हें असली हथियार चलाने का मौका मिलेगा और ये भी नहीं तो फौजी बने, वह भी सिर्फ असली हथियार चलाने को मिलेगा और साथ ही देश की सेवा करने का भी मौका मिलेगा। ऐसे युवा को पुलिस भी मदद करने को तैयार है। बिहार में त्योहारों में होगी निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली आपूर्ति। बिहार में त्योहारों के दौरान लोगों को निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली मिल सके, इसको लेकर ऊर्जा विभाग की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस बारे में ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह बीएसपीसीएल के सीएमडी संजीव हंस के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि त्योहारों के दौरान बिजली आपूर्ति में किसी तरह की बाधा न हो, इसके लिए विभाग की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है, जिसके तहत नवरात्रि से पहले खराब ट्रांसफार्मर को बदला जाएगा। इसके अलावा ज्यादा क्षमता वाले ट्रांसफार्मर भी लगाने का निर्देश दिया गया है, ताकि अचानक लोड बढ़ने से ट्रांसफार्मर में कोई दिक्कत न आए। वहीं सभी तैंतीस केवी तथा ग्यारह केवी लाइनों के अलावा डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन का समुचित अनुरक्षण एवं मेंटेनेंस का काम नवरात्रि से पहले पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही रोड क्रॉसिंग अथवा भीड़ भाड़ वाले जगहों में गार्ड वायर लगेंगे। पूजा पंडाल के आसपास के इलाकों में बिजली के ढीले और जर्जर तारों को दुरुस्त किया जा रहा है। इसके साथ ही उन हर कामों को पूरा किया जा रहा है जिससे बिजली के निर्बाध एवं सुरक्षित आपूर्ति में कोई दिक्कत न आए। उन्होंने कहा कि त्योहार के दौरान हमारा हेल्पलाइन नंबर चौबीस घंटे चालू रहेगा।
Bihta airport निर्माण के लिए मिला एक एकड़ जमीन। patna के बिहटा में एयरपोर्ट के निर्माण को लेकर कुल 134 एकड़ जमीन का अधिग्रहण प्रक्रिया पूरा हो चुका है, जिसमें से 126 एकड़ जमीन जिला प्रशासन की ओर से पहले चरण के तहत एयरपोर्ट अथॉरिटी को सौंप दिया गया है, तो वहीं बाकी बचे 8 एकड़ जमीन को सौंपने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं इसको लेकर अधिकारियों के द्वारा जो जानकारी दी गई है उसके अनुसार एयरपोर्ट निर्माण के लिए एजेंसी को चयनित करने का काम शुरू कर दिया गया है और बहुत जल्द ही भवन निर्माण की ओर से इसकी निविदा भी निकाली जाएगी। मालूम हो कि अधिकारियों का कहना है कि पहले चरण में टर्मिनल भवन का निर्माण किया जाएगा। वहीं 24 एकड़ जमीन राज्य सरकार अपने इस्तेमाल के लिए रखेगी, जहां स्ट्रीट हैंगर का निर्माण किया जाएगा, जहां राज्य सरकार के हेलीकॉप्टर और विमान रखे जाएंगे और साथ ही इसके अलावा आधारभूत संरचना का निर्माण भी होगा। हालांकि आधिकारिक तौर पर इसको लेकर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। चीट फंड से होने वाली ठगी के लिए बिहार सरकार ने बनाया विशेष पोर्टल। राज्य के लोगों से चीट फंड के नाम पर ठगी न की जा सके, इसको लेकर राज्य सरकार की ओर से एक विशेष पोर्टल तैयार की गई है, जिसके जरिए राज्य सरकार की ओर से फर्जी कंपनियों के क्रियाकलापों पर रोकथाम लगाने का काम करेगी। बता दें कि तैयार किए गए इस पोर्टल पर जिलों के नामित सक्षम प्राधिकार सह अपर समाहर्ता एनबीएफसी की सूची, उनका मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस भी उपलब्ध होगा, जिससे कि अवैध रूप से जमा ले रही कंपनियों के बारे में कोई भी व्यक्ति इन फोन नंबरों व ईमेल एड्रेस पर शिकायत कर सकता है। इसके साथ ही अवधि पूरी होने के बाद भी राशि जमा नहीं लौटाने की शिकायत की जा सकती है। बता दें कि इस पोर्टल पर जिलों में काम करने वाले वैध कंपनियों की सूची भी दी गई है, जिसमें सबसे अधिक वैध कंपनी muzaffarpur में है, जिनकी संख्या 115 है। वहीं इसके बाद पूर्वी चंपारण में 114, samastipur में अंठानवे, patna में इक्यानवे और madhubani में 90 हैं। BRA बिहार विवि के कुलपति, कुल सचिव समेत चार के खिलाफ FIR दर्ज। वित्तीय अनियमितता के मामले में उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी के आदेश पर क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक डॉक्टर देवेंद्र कुमार की ओर से BRA बिहार विश्वविद्यालय के कुलपति, कुल सचिव, वित्तीय सलाहकार और वित्त पदाधिकारी के खिलाफ दिए गए आवेदन के आधार पर विश्वविद्यालय थाने में प्राथमिकी दर्ज कर दी गई है। बता दें कि आवेदन में बताया गया है कि दैनिक वेतन भोगी कर्मियों के भुगतान, स्टेशनरी की खरीदारी समेत कई मामलों में बड़े पैमाने पर वित्तीय अनियमितता की गई है। ऐसे में अब जल्द इस मामले की जांच कर कार्रवाई शुरू की जाएगी। बता दें कि शिक्षा विभाग के द्वारा पिछले महीने कराए गए अंकेक्षण की रिपोर्ट में बड़े पैमाने पर वित्तीय अनियमितता की बात कही गई थी। वहीं अब इस पर BRABU के कुल सचिव डॉक्टर शैलेंद्र कुमार चतुर्वेदी के द्वारा कहा गया है कि जिला प्रशासन की ओर से बिना पक्ष जाने कार्रवाई की गई है। हमने वादा किया था कि विश्वविद्यालय का हालत बदलेगा। 126 दिनों में 50 से अधिक परीक्षा लिया जा चुका है। सत्र समय पर हो रहा है। उन्होंने कहा कि केस दर्ज हो चुका है और अब आगे जो भी हो मैं बेल नहीं लूंगा। पुलिस के द्वारा देर रात यूनिवर्सिटी के हॉस्टलों में छापेमारी करने पहुंची तो लूटपाट की गई और छात्रों को पीटा गया है। इसकी जानकारी राजभवन को दे दी गई है।
मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना के तहत वृद्धजनों को मिलती है इतनी राशि। समाज कल्याण विभाग के सामाजिक सुरक्षा निदेशालय के द्वारा राज्य के सभी वृद्धजनों को सम्मानपूर्वक जीवन जीने के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना संचालित की जा रही है, जिसके अंतर्गत राज्य के 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के सभी आयु वर्ग के वृद्धजन जिन्हें केंद्र राज्य सरकार से कोई वेतन, पेंशन, पारिवारिक पेंशन या अन्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन प्राप्त नहीं हो रहा है, उनमें से 60 से उन्यासी वर्ष आयु वर्ग के वृद्धजनों को चार सौ रुपये प्रति माह और 80 वर्ष से या उससे अधिक आयु के वृद्धजनों को पाँच सौ रुपये प्रति माह की दर से पेंशन दिए जा रहे हैं। ऐसे में इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक लोग आवेदन website H T T P S colon slash slash W W W dot S S P M I S dot Bihar dot G O V dot in slash slash पर ऑनलाइन अथवा विहित प्रपत्र में प्रखंड के आरटीपीएस काउंटर पर जमा कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन के साथ दो passport size photo, Aadhaar card एवं मतदाता पहचान पत्र की छाया प्रति, बैंक खाता की छाया प्रति और आधार कार्ड के उपयोग से संबंधित सहमति पत्र देने होंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप अपने जिला के सहायक निदेशक, जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग या अनुमंडल स्थित बुनियाद केंद्र या संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी के कार्यालय या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर संपर्क कर सकते हैं। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे प्रकाश पुंज के बारे में। प्रकाश पुंज patna शहर में गुरु का बाग के पास बनाया गया अत्याधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण नवनिर्मित पार्क है। इस पार्क में चार द्वार बनाई गई है जो गुरु गोविंद सिंह महाराज के बेटे अजीत सिंह, फतेह सिंह, जुझार सिंह और जोरावर सिंह को संबोधित करते हैं। इन चारों द्वारों के पास हेमकुंड साहिब, पामटा साहिब, नादेर साहिब, केशगढ़ साहिब और patna साहिब नामक पांच गोलाकार दीवारें हैं। पार्क के दोनों तरफ एक गोलाकार सभागार और दो प्रदर्शनी हॉल भी है, जबकि पार्क के एक भाग का उपयोग धार्मिक कार्यों के आयोजन के लिए किया जाता है। प्रकाश पुंज परिसर में गुरु गोविंद सिंह के जीवन, शिक्षाओं और कार्यों को उजागर करने के लिए एक संग्रहालय भी बनाया गया है। यहाँ ऑडियो, वीडियो, विजुअल पेंटिंग आदि के जरिए पर्यटकों और श्रद्धालुओं के लिए सिखों के सभी दस गुरुओं के जीवन से जुड़े प्रसंगों का ग्राफिक चित्रण किया जाएगा। गुरु गोविंद सिंह के द्वारा युद्ध के दौरान उपयोग में लाए गए अस्त्र शस्त्र, पोशाक, कलम आदि को भी प्रदर्शनी में दिखाया जाएगा। उनके क्रियाकलाप एवं साहित्य से जुड़ी वस्तुओं को भी दिखाया जाएगा। यह patna में देखने और घूमने के लिए बेहतरीन जगहों में से एक है। कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने के लिए आवेदन करने की ये है अंतिम तिथि। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अनुसार इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 30 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इस योजना के तहत कृषकों के आर्थिक आमदनी में वृद्धि, जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव में कमी एवं उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने हेतु निजी भूमि पर वृक्षारोपण के लिए बांस की टिश्यू कल्चर तकनीक द्वारा तैयार विभिन्न उपयोगी उन्नत प्रजातियां उपलब्ध कराई जाती है। ऐसे में योजना अंतर्गत आवेदन के साथ सुरक्षित राशि दस रुपए प्रति पौधा संबंधित वन प्रमंडल पदाधिकारी के कार्यालय में नगद या पोस्टल ऑर्डर या फिक्स डिपॉजिट या एनएससी के द्वारा राशि जमा कर बांस का पौधा प्राप्त कर सकते हैं। वहीं तीन वर्ष के बाद पौधों की पचास प्रतिशत से अधिक उत्तरजीविता होने पर कृषकों को साठ रुपए प्रति पौधा प्रोत्साहन राशि और दस रुपए सुरक्षित राशि वापस कर दिए जाएंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप शून्य छह एक दो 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 छह नौ एक एक या नौ चार सात तीन शून्य चार पाँच नौ नौ दो पर कार्यालय अवधि के दौरान संपर्क कर सकते हैं। बिहार की बेटी 180 देशों के सामने करेगी भारत का प्रतिनिधित्व। बिहार की बेटी किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है, ये कई बार साबित हो चुका है। इसी कड़ी में बिहार की एक और बेटी ने अपने काम से देश और राज्य का नाम रोशन करने वाली है। बता दें कि बिहार के kishanganj की रहने वाली रोशनी परवीन 16 नवंबर 2023 को संयुक्त राष्ट्र की ओर से जिनेवा और स्विट्जरलैंड में आयोजित विश्व युवा सम्मेलन में 180 देशों के सामने भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस युवा सम्मेलन में भाग लेने के लिए पूरे विश्व से केवल छह युवाओं का चयन किया गया है, जिसमें एक बिहार की बेटी रोशनी परवीन भी है। अपनी इस उपलब्धि पर रोशनी परवीन का कहना है कि मेरा एक ही उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों की बच्चियों को आगे लाया जाए। यह उपलब्धि मैं उन लड़कियों को समर्पित करना चाहती हूं जो बाल विवाह का दंश झेल रही हैं। उन्होंने कहा कि बाल विवाह का पीड़ा मैंने खुद झेला है और अब कोई और झेले ऐसा मैं नहीं चाहती। बता दें कि रोशनी परवीन सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में काम करती हैं। जाति गणना में शामिल कर्मियों के मानदेय का होगा भुगतान, जारी हुई राशि। जाति आधारित गणना और आर्थिक सर्वेक्षण में जुटे कर्मचारियों को बहुत जल्द ही उनके मानदेय का भुगतान होने वाला है। बता दें कि इसके लिए नोडल विभाग सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से विभाग के उप सचिव रजनीश कुमार के हस्ताक्षर के बाद 212 करोड़ सत्तर लाख की राशि जारी कर दी गई है। बता दें कि ऐसे में अब कर्मचारियों का भुगतान आरटीजीएस के जरिए किया जाएगा। वहीं इस संबंध में उप सचिव रजनीश कुमार के द्वारा राज्य के सभी टीएम को निर्देश दे दिया गया है कि जारी की गई इस राशि को खर्च की मंजूरी के रूप में नहीं समझा जाना चाहिए और मानदेय का भुगतान गहन जांच के बाद और बिहार बजट नियमों, बजट मैनुअल और संबंध वित्तीय नियमों में निहित प्रावधानों के अनुसार किया जाना चाहिए। वाल्मीकि नगर की तर्ज पर विकसित होगा डेकहा का जंगल। सदर प्रखंड के पश्चिमी डेकहा के करीब 50 साल पुराने इस जंगल को वाल्मीकि नगर के तर्ज पर विकसित किया जा सके, इसके लिए विभाग की ओर से पहल की शुरुआत करते हुए मनरेगा से बजट तैयार किया गया है। बता दें कि इसके पहले चरण के तहत करीब 810 एकड़ जमीन पर फैले इस जंगल में कृषि के साथ पौधारोपण भी कराया गया है। वहीं करीब तीन एकड़ जमीन पर 1500 यूनिट पौधे लगाए गए हैं, जो कि विभिन्न विभिन्न पौधे हैं और जो तैयार होने के बाद बेहद अच्छे लगेंगे। इस जंगल को बेहतर लुक देने के लिए मनरेगा के कई योजनाओं को उतारा जाएगा। इस बारे में सदर प्रखंड मोतिहारी के पीओ तरुण कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस जंगल को मॉडल तरीके से विकसित किया जा सके, इसके लिए हर तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में यह पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र होगा। प्रदेश से लौट रही है दक्षिण पश्चिम मानसून। बिहार में अब झमाझम बारिश का दौर समाप्त हो गया है। विभाग की माने तो मानसून की लगभग विदाई हो गई है। आसमान अब लगभग साफ हो गया है। ऐसे में तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट में यह बताया जा रहा है कि अगले एक सप्ताह तक प्रदेश में बारिश की संभावना न के बराबर है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश से एक हफ्ते बाद मानसून का पलायन हो जाएगा। कहा जा रहा है कि बारह से पंद्रह अक्टूबर के बीच में प्रदेश से मानसून की विदाई लगभग तय है। बता दें कि इन दिनों एक ट्रफ लाइन रेखा सिक्किम से लेकर गंगीय पश्चिम बंगाल और उड़ीसा पर कम दबाव का क्षेत्र बनाते हुए तटीय आंध्र प्रदेश तक फैली हुई है। मौसम विभाग ने सात और आठ अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में बताया है कि प्रदेश में बारिश को लेकर कोई भी अलर्ट जारी नहीं किया गया है। IGIMS के लिए बिहटा और हाजीपुर में चलेंगी सिटी बसें। बिहटा और हाजीपुर के मरीजों को जिन्हें इलाज के लिए IGIMS अस्पताल आना पड़ता है, उनके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि अब उन्हें IGIMS आने के लिए ज्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अब हाजीपुर और बिहटा से गांधी मैदान जाने वाली सिटी बसों का ठहराव IGIMS कैंपस में भी होगा। बता दें कि यह ठहराव दस मिनट का होने वाला है। हालांकि शुरुआत में दो दो बसों का परिचालन किया जाएगा, जिसमें मरीजों और उनके परिजनों को प्राथमिकता दी जाएगी। ऐसे में अगर खाली सीटें बची रह जाती हैं तो अन्य लोगों को जगह मिलेंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मरीजों और उनके परिजनों को इस बस की सुविधा रात दस बजे तक मिलेंगी। वहीं इसके अलावा अब Patna junction, Danapur station, Bairiya bus stand और गांधी मैदान में खुलने वाली सरकारी सिटी बसें भी IGIMS के कैंपस में दस मिनट के लिए रोकी जाएंगी। Patna High Court ने लिया लॉ कॉलेज में एडमिशन पर अहम निर्देश। बीते दिन Patna High Court के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य के सभी सरकारी और निजी लॉ कॉलेजों की दयनीय हालत को देखकर कुणाल कौशल के द्वारा दायर की गई जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट की ओर से यह स्पष्ट कर दिया गया है कि अगर कोई लॉ कॉलेज बीसीआई के द्वारा निर्धारित मानकों को पूरा करता है तभी छात्रों का एडमिशन होगा। वहीं इसके अलावा कोर्ट की ओर से rohtas के एएन लॉ कॉलेज को चालू करने के लिए मना कर दिया गया है। बता दें कि याचिकाकर्ता की ओर से अधिवक्ता दीनू कुमार के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि राज्य के कई सरकारी और निजी लॉ कॉलेजों की स्थिति खराब है, यहाँ बुनियादी सुविधाएं नहीं है और कई कॉलेज बीसीआई के द्वारा निर्धारित मानकों को पूरा भी नहीं करते, जिस वजह से कॉलेज में स्तरीय लॉ की पढ़ाई नहीं होती है। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई तीन सप्ताह बाद की जाएगी। जेडीयू विधायक गोपाल मंडल ने अपने आपत्तिजनक भाषा पर पत्रकारों से मांगी माफी। जब से जेडीयू विधायक गोपाल मंडल के द्वारा पत्रकारों के सवाल पर आपत्तिजनक बयान दिए गए हैं, तब से राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है।
इसी को देखते हुए अब गोपाल मंडल की ओर से एक वीडियो जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने सफाई देते हुए पत्रकारों से माफी मांगी है। उन्होंने कहा है कि मेरी बातों से किसी पत्रकार को कष्ट पहुंचा है तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूं। उन्होंने कहा कि हम चार बार चुनाव जीते हैं, लेकिन कोई दबंगई करके नहीं जीते। हम किसी को कुछ भी नहीं बोले हैं, लेकिन अगर किसी को ऐसा लगा है कि इसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। उन्होंने कहा कि अस्पताल में पोती का इलाज करवाने गए थे और रिवॉल्वर पैंट से स्लिप कर गया तो हाथ में ले लिए, किसी को देना भी नहीं था रिवॉल्वर। इस बात को पत्रकारों ने पूछा रिवॉल्वर लहराइएगा तो उनके माइक से चोट लग गई। इसके बाद हमारे आदमी और बॉडीगार्ड हटाने का काम कर रहे थे, जिस पर उनको कहा कि ऐसा क्यों कर रहे हो, बात करने दो, किसी को गाली नहीं दी है, कोई अपशब्द नहीं बोला है, अपने आदमी को डांटे हैं, यह पूरी कहानी है। कोर्ट से जमानत मिलने के बाद patna लौटे लालू, कुछ भी बोलने से बचे। बीते दिन Rajad supremo Lalu Prasad Yadav land for job मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट से मिली जमानत के बाद दिल्ली से बिहार की राजधानी patna पहुंच चुके हैं, जहां उनका पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा जोरदार नारेबाजी के बीच स्वागत किया गया। बता दें कि इस दौरान लालू यादव से कुछ भी बोलने से बचते नजर आए। दरअसल जब पत्रकारों के द्वारा लालू प्रसाद यादव से आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह की गिरफ्तारी से जुड़ा सवाल पूछा गया तो उन्होंने कुछ भी जवाब नहीं दिया। वहीं जब उनसे यह पूछा गया कि कल जेपी नड्डा patna आए थे और कहा था कि जितनी भी छोटी पार्टी है सब खत्म हो जाएगी, इस जवाब को भी लालू यादव के द्वारा अनसुना कर दिया गया और गाड़ी में बैठकर राबड़ी आवास के लिए रवाना हो गए। तिलक वर्मा ने अर्धशतक लगाकर इस वजह से उठाई अपनी जर्सी। बीते दिन यानी कि शुक्रवार को चीन में खेले गए एशियन गेम्स 2023 में भारत और बांग्लादेश के बीच हुए सेमीफाइनल में भारत की ओर से 9 विकेट से अपने नाम शानदार जीत दर्ज की गई। बता दें कि इस मैच में भारत के युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा के द्वारा 26 गेंदों पर नाबाद 55 रनों की पारी खेलते हुए अपने अर्धशतक को लेकर अपनी जर्सी उठाकर अनोखे अंदाज में जश्न मनाया गया। वहीं अब इस पर उन्होंने बयान देते हुए कहा है कि पिछले कुछ मैचों में उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं था, जिस वजह से उन्होंने अपनी मां से वादा किया था कि वो अर्धशतक लगाएंगे और भारत को जीत दिलवाएंगे। उन्होंने कहा कि उनके जश्न में भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा की बेटी शमायरा भी शामिल थी। बता दें कि अब सेमीफाइनल में भारत को मिली इस जीत के बाद आज भारत का सामना फाइनल मुकाबले में गोल्ड मेडल के लिए अफगानिस्तान के साथ होने वाला है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मुगल सेना ने 1586 को कश्मीर में प्रवेश किया। गांधी जी की नवजीवन पत्रिका 1919 में प्रकाशित हुई। मदर टेरेसा ने 1950 को कोलकाता में मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी। चंडीगढ़ उन्नीस सौ बावन में पंजाब की राजधानी बनी। भारत में त्वरित कार्रवाई बल का गठन उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। इसका गठन विशेष रूप से सांप्रदायिक दंगों से सहानुभूतिपूर्वक और विशेषज्ञतापूर्वक निपटने के लिए हुआ था। प्राकृतिक आपदाओं से निपटने में भी यह बल नागरिक प्रशासन की मदद करता है। सूर्य बहादुर थापा द्वारा उन्नीस में नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण। भारत और रूस सुरक्षा सहयोग 2010 तक बढ़ाने के लिए सहमति हुई। रैपिड एक्शन फोर्स की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई। स्वतंत्रता सेनानी तथा महात्मा गांधी के निकट सहयोगी नरहरि पारिख का जन्म अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों की प्रमुख सहयोगी दुर्गा भाभी का जन्म उन्नीस सौ सात में हुआ। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं पूर्व लोकसभा अध्यक्ष बलिराम भगत का जन्म उन्नीस सौ बाईस में हुआ। प्रसिद्ध कवि एवं आलोचक विजय देव नारायण शाही का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी जहीर खान का जन्म उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। भारतीय मॉडल अभिनेत्री एवं मिस वर्ल्ड युक्ता मुखी का जन्म उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ। सिखों के गुरु गुरु गोविंद सिंह का निधन सत्रह सौ आठ में हुआ। प्रसिद्ध क्रांतिकारी व्यक्ति केदारेश्वर सेन गुप्ता का निधन उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। केरल के प्रसिद्ध राष्ट्रवादी नेता, स्वतंत्रता सेनानी और समाज सुधारक के कलप्पन का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे भारतीय रेलवे के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय रेलवे के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे एक विज्ञापन में दावा किया गया है कि भारतीय रेलवे सहायक लोको पायलट और तकनीशियनों के पदों के लिए लगभग उनतीस हजार रिक्तियों की पेशकश कर रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की ओर से ऐसी कोई विज्ञापन जारी नहीं की गई है। व्हाट्सएप पर चैनल नहीं आ रहा पसंद तो ऐसे करे हाइड। व्हाट्सएप ने चैनल फीचर भारत में लाइव कर दिया है। इसके जरिए आप अपने मनपसंद सिलेबस क्रिएटर और संस्थानों के साथ जुड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप चैनल अपडेट से तंग आ चुके हैं और इसे अपने फ़ोन से हाइड करना चाहते हैं तो हम आपको कुछ तरीके बता रहे हैं जिसके जरिए आप ऐसा कर सकते हैं। बता दें कि सबसे पहला तरीका तो ये है कि आप पहले अपने चैट्स को बैकअप कर लीजिए और व्हाट्सएप को डिलीट कर ट्रस्टेड सोर्स से एपीके फाइल डाउनलोड कर लीजिए। दूसरा तरीका यह है कि जब आप अपडेट्स टैब में जाएं तो यह दिखा रहे व्यू अपडेट्स के ऑप्शन पर क्लिक करें। इससे आपके स्टेटस टॉप में दिखने लगेंगे और चैनल्स नीचे चले जाएंगे, यानी कि आपको टॉप में नहीं दिखाई देंगे। एक और तरीका यह है कि आप ऐसे स्टेटस को न देखें को जरूरी नहीं है। इससे चैनल्स का ऑप्शन टॉप में नहीं आएगा और आपको इरिटेशन नहीं होगी। ध्यान दें, दूसरे तरीकों को अगर आप फॉलो करते हैं तो इससे चैनल्स टेम्पररी कुछ समय के लिए नीचे चला जाएगा। जैसे ही आप ऐप को दोबारा लॉन्च करेंगे चैनल्स का अपडेट फिर से ऊपर आने लगेगा। कारोबार के आखिरी दिन बढ़त के साथ बंद हुआ बाजार। बीते दिन यानी कि 6 अक्टूबर को कारोबार के आखिरी दिन बाजार बढ़त के साथ लगातार दूसरे दिन बंद हुआ। बता दें कि बीते दिन कारोबार के अंत में सेंसेक्स तीन सौ चौसठ दशमलव शून्य छह अंक या शून्य दशमलव पाँच पाँच फीसदी की बढ़त के साथ पैंसठ हजार नौ सौ पंचानवे दशमलव छह तीन पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी एक सौ सात दशमलव सात शून्य अंक या शून्य दशमलव पाँच पाँच फीसदी की तेजी लेकर उन्नीस हजार छह सौ तिरपन दशमलव पाँच शून्य पर बंद हुआ। बता दें कि बीते दिन जो शेयर टॉप लूजर रहे उनमें H U L, O N G C, Coal India, Bharti Airtel और एशियन पेंट्स शामिल है। वहीं जो शेयर टॉप गेनर्स रहे उनमें Bajaj Finserv, Bajaj Finance, Titan company, IndusInd bank और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स शामिल है। मालूम हो कि बीते दिन लगभग दो हजार दो सौ उनतीस शेयर बढ़े हैं तो वहीं एक हजार दो सौ इक्यानवे शेयर गिरे हैं और एक सौ छप्पन शेयरों में कोई बदलाव नहीं हुआ है।
केबीसी 15 में अमिताभ बच्चन ने गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्म को लेकर कहा ये क्विज आधारित रियलिटी शो कौन बनेगा करोड़पति सीजन 15 के एपिसोड उनतालीस में अमिताभ बच्चन के द्वारा अनुराग कश्यप द्वारा निर्मित और निर्देशित 2012 की फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर को लेकर एक सवाल पूछा गया। उन्होंने पूछा कि गैंग्स ऑफ वासेपुर का यह डायलॉग पूरा करे, बाप का, दादा का, भाई का, सबका बदला लेगा रे तेरा डैश। इसके बाद उन्होंने विकल्प को पढ़ते हुए कहा कि सरदार, दानिश, शाहिद और फैजल। इसी दौरान उन्होंने इस फिल्म को लेकर कहा कि गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्मों की एक बेहतरीन सीरीज है। उन्होंने कहा कि इस डायलॉग को आइकॉनिक स्टेटस का दर्जा मिला है। इस डायलॉग से कई मीम्स भी वायरल हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सवाल का सही जवाब फैजल होता। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन महिला भारत की सातवीं सबसे अमीर व्यक्ति बन गई है? Option A Julia Koch, option B Savitri Jindal, option C Suzanne Clayton, option D Nita Ambani. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सावित्री जिंदल। अगला सवाल, हाल ही में आरबीआई ने किसे नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? Option A Shri Munish Kapoor, option B doctor Raghuram Rajan, option C doctor Urjit Patel, option D Shaktikanta Das. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्री मुनीश कपूर। अगला सवाल, महावीर जैन को कैवल्य की प्राप्ति किस नदी के किनारे हुई थी? Option A Parushni, option B Rijupalika, option C Niranjana, option D Swarnarekha. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रिजु पालिका। अगला सवाल, बिहार का नवपाषाण कालीन स्थल चिरांद किस जिले में स्थित है? Option A vaishali, option B Munger, option C siwan, option D saran. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सारण। अगला सवाल, निम्न में से किन्हें बिहार में ज्ञान प्राप्त हुआ था? Option A Gautam Buddha, option B Shri Krishna, option C Ashoka, option D Guru Nanak.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गौतम बुद्ध। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गुणर शर्मा, प्रभात जायसवाल, राम नारायण, मोहम्मद फहीम, रंजू देवी, बाबूलाल मरांडी, सदुल्लाह पलवी, दयाशंकर प्रसाद सिन्हा, उमेश ऋषिदेव, अतीक खान, मनोज शाह, ललन कुमार चंद्रवंशी, योगेंद्र सफी, अनवर करीम खान, मुन्ना सोनी, भोला पासवान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, जिन नेताओं के द्वारा आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल किया जाता है उनके खिलाफ आपके अनुसार सरकार की ओर से क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।